हे गाईस तो यह हमारा विटीज का टेलीगराम पे एक चैनल है जहाँ पे मैं आपको फ्लिपकाट अमेजॉन के बहुत सारे डेल्स उसके साथ इसाथ पेटियम का हमारा जो गीववे होता है वो भी इसी चैनल पे होता है तो इसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी बहुत सारा पैसा क्मा सकते हो लगबग 1100 रुपे यह particular account में मैंने जमा किये अभी तक phone pay के तो basically sin क्या है पता है यहाँ पे लोग क्या करते है phone pay application डाउनलोड करते है रेजिस्टर कर देते है उसके बाद उनको पता नहीं चलता कि किस तरह से पैसा send करें अपने दोस्तों को है तो इसमें आपको basically करना क्या है phone pay के home page पे आपको यहाँ पर two contact option दिखाई दे रहा है तो उसके पर में click कर देता हूं तो अभी यहाँ पर जो पैसा हम लोग send करते हैं तो उसकी भी बहुत सारे तरीके रहते हैं एक तो है contact दुसरा है आपको directly उसके bank account में पैसा send करना पड़ेगा वह भी किसे करते हैं वह भी मैं आपको बताऊंगा तो basically आपको क्या करना है suppose आपका दोस्त फोन पे रहेगा तो यहां से directly उसका number आप सेलेक्ट कर सकते हो आपको मिल जाएगा या फिर साइड में आपको एक राउंड बटन दिखाए दे रहा है परपल कलर का उसके पर क्लिक कर देना यहां पर उसका number भी सर्च कर सकते हो आपके contact लिस्ट में ठीक है तो यह हुआ फोन पे का एक number लेकर आप पैसा सेंट कर सकते हो उसके बाद है भी यूपी आइडी क्या रहता है जब भी कोई भी बंदा फोन पे पे एक नया अपने फोन पे का जो है वो भी है आड़ यूपी आड़ कर देना तो मोस्टली क्या रहता है वही बाइडिफोल जबी भी फोन पे पर आप अप अपना अपना बीप आड़ी बन जाता है अड़ रेट वाईडी बाट यहां पर एक ऑप्षण भी रहता है कि आप अपना भी पैडी जो है चेंज भी कर सकते हो तो सपोज अगर आपके दोस्तने औरी चेंज करके रखा है तो आप उसे एक बार कंफिरम कर लेना वही उसका बीप आड़ी है कि जैसे कि मेरा यहापर वीटीच एट डरेट वाईबेल करके बीप आड़ी में डाला वेरिफाय बीब्स पर कलिक करता हूँ तो यहाँ पे वेरिफाय हो जाता है तो यह एक सेक्ट्योर है अप पैसा सेंड करने का क्योंकि यहाँ पर अड्रेट वाईब phone number at the rate YBL डाल दीजिए उसका नाम जो है बंदे का सामने आ जाएगा तो उसका नाम यहाँ पर आप nickname कुछ भी चाहिए वो enter करके save कर सकते हो confirm पर click कर दिना directly option आ जाएगा आपको payment का यहाँ पर amount डाल के आप अपने दोस्त को जो है पैसा send कर सकते हो जिससे आपको actual में करना है या फिर contacts में से आप number directly select करके उसे भी send कर सकते हो उसके बाद bank account last का option है तो basically यहाँ पर देख सकते हो recent में मेरे bank account दिखा रहे तो यह actually मैंने recently जिन लोग को send किया था पैसा उन लोग के account number से अगर आपको किसी नए बंदे को send करना है जिसे आपको एंटर करना पड़ेगा यहाँ उसके बाद account number डाल देना जो 12 digit का account number रहता है वो उसके बाद उसे वापस confirm कर देना है आपको उसके बाद account holder name तो यह ज़रूरी नहीं कि right होना चाहिए बट फिर भी आप पूरा नाम डाल दीजिए सामने वाले बंदेगा उसके बाद यह phone number और nickname जो ऑप्शनर है फ्यूचर यूज के लिए यहाँ पर इन लोगों ने nickname पूछा है बट वो डालने की ज़रूत नहीं है account holder name जो भी रहेगा वो डाल देना और बाकी यह जो उपर वाली तो यहाँ पर मैंने दोसका नंबर जो सिलेक्ट कर लिए इसके बाद इंट्रा अमाउंट करने पूछ रहा है तो मैं यहाँ पर सवर डाल दूँगा सवर डालने के बाद यहाँ पर bank account आप जो भी चाहिए वो सिलेक्ट कर लीजिए तो मेरे दो है bank of बड़ोदा और HDFC तो म तीनों में से कौनसा भी वे यूज कर सकते हो तीनों भी सेम है संव प्रोसेस है आपको पिन डालना पड़ेगा आपका इनिशले आपको यूपेी पिन जो है सेट करना पड़ेगा अगर आपको पता नहीं फोन पे अप्लिकेशन किसरा से इंस्टॉल करते है या फि हो डिरिक्ली मेरे दोस्ते बैंक अकाउंट में चले जाएंगा इसा नहीं कि वालेट में चले जाते बैंक अकाउंट में चले जाते तो टैप टु वियू है पर देखते। चैनि मुझे मिला है तो बीसिकली हर अगर से मिलेगा रेजिस्टर फोन पे यूजर को भी पैसा ट्रांसफर करने पर आपको एक स्वेच कड मिल जाएगा तो बस दोस्तो इतना ही था इस वीडियो में फोन पे के अप्लिकेशन के बारे में यह आपको बताना था मुझे तो वीडियो अच्छ लगे तो प्लीज वीडिय लेकिजी चैनल को जरो सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स टूडियो में थैंक यू सो मच